गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं हिना शेख आपकी Math's की टीचर स्वागत करती हूं आप सभी का आज की क्लास में। प्यारे बच्चों, हम कर रहे हैं कक्षा पाँच विषय गणित का अध्याय पाँच, जिसका नाम है गुणज एवं गुणनखंड। इसमें आज हम कर रहे हैं भाग तीन, जिसमें हम शुरू करेंगे प्रश्नावली पाँच पॉइंट एक की प्रश्न संख्या एक से लेके चार तक। तो प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं हमारी आज की क्लास। बच्चों, प्रश्नावली पाँच पॉइंट एक, दी गई संख्याओं के चार चार गुणज लिखें। बच्चों, गुणज क्या होते हैं? जैसा कि हमने पिछली क्लास में कर लिया था कि गुणज होते क्या हैं। जो गुणज होते हैं वो किसी पर्टिकुलर संख्या या पर्टिकुलर अंक के प्रोडक्ट होते हैं, यानी कि जो गुणा करने पर प्राप्त होते हैं। और जो गुणज मिलते हैं, जो गुणज होते हैं, उनका पूरा पूरा भाग उस संख्या में जाता है जिसके वो गुणज होते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ चार का गुणज देखूं तो बच्चों चार के गुणज वही होंगे जो चार के पहाड़े में आते हैं। जैसे चार दूनी आठ, चार तिरी बारह, चार चौक सोलह, चार पंजा बीस। हमें चार चार ही गुणज लिखने हैं तो एक, दो, तीन और चार, ये चार चार गुणज हो गए। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ये इससे नहीं दिखाई दे रहा। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये चार चार गुणज हमें हर संख्या के लिखने हैं। प्यारे बच्चों, अब है सात के सात के गुणज तो बहुत इजी है। सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, ये चार चार गुणज हो गए। मैं इसको यहाँ ऐसे भी कर सकती हूँ कोमा लगाने के बजाय। चौदह तो चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह ती बयालीस, चौदह चौको छप्पन, चौदह पंजो सत्तर। उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस तिया सत्तावन, उन्नीस चौक छिहत्तर और उन्नीस पंजे पिचानवे। यानी कि बच्चों, हमें गुणज निकालने के लिए उस संख्या का क्या करना पड़ेगा? पहाड़ा बोलना पड़ेगा। और कहाँ तक पहाड़ा बोलना पड़ेगा? जितना उन्होंने पूछा है। जैसे यहाँ पे चार चार पूछा है तो मैंने आगे तक चार तक पहाड़ा बोल दिया। लेकिन बच्चों, जो कि एक संख्या खुद दे रखी है तो उसका चार निकालने के लिए मैंने पांच तक के पहाड़े लिख दिए। लेते हैं बच्चों नेक्स्ट सवाल। प्रश्न संख्या दो है प्यारे बच्चों आपकी, दिए गए संख्याओं के गुणज पर गोला लगाइए। यानी कि जो गुणज है उस पर गोला लगाना। जैसे तीन, तीन का गुणज तीन तो है ही, नौ भी आता है तीन के पहाड़े में और अठारह भी। तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, छह तिरी अठारह। जैसे पाँच है तो पैंतालीस आता है, कितनी बार? नौ बार, नौ पंजे पैंतालीस, पाँच दूनी दस, ग्यारह पाँच पचपन।
बारह है तो बारह एकम बारह, बारह तिया छत्तीस, बारह चौको अड़तालीस, ये भी आता है। पंद्रह है तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस। ये है प्यारे बच्चों इनके गुणज जिस पे मैंने गोला लगाया। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या तीन, उन संख्याओं पर गोला लगाओ जो तीन व चार दोनों के गुणज हो, यानी कि तीन के भी पहाड़े में आती है और चार के भी पहाड़े में। तो प्यारे बच्चों ये तीन का, ये चार का, तीन दूनी छः, चार दूनी आठ, तीन तिया नौ, चार तिरी बारह, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, यानी कि बारह और बारह, एक तो ये आ गया है ना। उसके बाद में तीन पंजे पंद्रह, चार पंजा बीस, तीन छंग अठारह, छः चौक चौबीस, तीन सत्ता इक्कीस, यहाँ पे सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पर आ गया तीन अट्ठे चौबीस। ये देखो बच्चों यहाँ पर चौबीस और यहाँ पर भी चौबीस, यानी कि जो तीन और चार दोनों के गुणज है वो है बारह, यानी कि तीन के पहाड़े में चार बार और चार के पहाड़े में तीन बार, और चौबीस जो हो कि तीन के पहाड़े में आठ बार और चार के पहाड़े में छह बार जाता है, वो है बारह और चौबीस। लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट हमारा प्रश्न संख्या चार है, दस व तीस के बीच में आने वाले सात के गुणज लिखिए। सात के गुणज यानी कि सात का पहाड़ा, लेकिन कंडीशन क्या है, वो दस से तीस के बीच में संख्याएं होनी चाहिए। तो सात एकम सात, दस से छोटा है, हमें दस से तीस के बीच में चाहिए, तो सात दूनी चौदह आ गया। मैं यहाँ पे दस लिख दिया और यहाँ पर मैं तीस लिख देती हूँ, तो सात दूनी चौदह, उसके बाद सातिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजा पैंतीस, पैंतीस तो तीस के पार चला जाएगा। तो यानी कि वो संख्याएं कौन कौन सी है जो दस के तीस के बीच में है, दस से शुरू होकर तीस के बीच में आती है सात के पहाड़े की, वो है चौदह, इक्कीस और अट्ठाईस। ये थे प्यारे बच्चों हमारी प्रश्नावली पाँच पॉइंट एक के कुछ प्रश्न, जिसमें हमने गुणज एवं गुणनखंड से संबंधित कुछ सवालों को हल किया। बेसिकली तो हमने इसमें गुणज के ही सवालों को हल किया। आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। प्यारे बच्चों मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद।